हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश साहू, Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो भाई आज हम डिस्कस करने वाले हैं भाई क्लास कौन सा भाई, class 10th विज्ञान का जबरदस्त चैप्टर, जबरदस्त पार्ट कौन सा भाई, वो आपकी इकाई 8 चैप्टर नंबर 14 दीर्घ अंक वाले प्रश्न के बारे में भाई। कौन सा ऐसा चैप्टर? चैप्टर है जैविक प्रक्रिया, प्रजनन, वृद्धि और परिवर्धन। प्रजनन रिप्रोडक्शन के बारे में चर्चा कर रहे थे भाई। सर रिप्रोडक्शन क्या होता है इसके बारे में चर्चा कर लिए थे क्या हम लोग? हाँ भाई कर लिए थे। एक जीव अपने समान क्या करता है भाई, जीवों की उत्पत्ति करता है, है ना, मतलब अपने जीवों का क्या बढ़ाता है, प्रजाति बढ़ाता है, समुदाय बढ़ाता है, समाज बढ़ाता है, है ना, वो कहलाता है प्रजनन। उसके बारे में फिर पढ़ रहे थे, फिर पता चलता है वृद्धि कैसा होता है सर, कैसे ग्रोथ करता है, इसके बारे में कर रहे थे क्वेश्चन, है ना, तो वो तो समझ में आ गया था और कुछ बेसिक जानकारी भी कर रहे थे। और आज हम डील करेंगे पूरा पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि 6 अंक के रहेगा। तो चलो भाई शुरुआत करते, लेट नहीं करते। तो सबसे पहले ये तो पता ही होगा भाई क्या सर, स्पर्म आती है, शुक्राणु आती है, किससे? अंडाणु से मिलती है, निषेचन की क्रिया होती है, तब जाकर नए बच्चे पैदा होते हैं। ये बात हुई थी कहाँ भाई, वो बात हुई थी कहाँ, वो बात हुई थी जीवों में, जीवों मतलब मनुष्यों में। अब ये चीज होती है पौधों में भी सर, वर्तिकाग्र, वर्तिका और इस तरीके सर ये सब के बारे में बात किया था, मैं हल्का फुल्का डिस्कशन किया था। सर क्या होता है, कोई क्या आता है, कोई आता है क्या, तितली आती है, वो आ जाता है कहाँ से भाई, वो आता है क्या पुमंग से घूमते फिरते लेके आ जाती है, वर्तिकाग्र में बैठ जाती है, वो कर देता है उसको भी क्या भाई, उसको भी फर्मेंटेशन प्रोसेस कर देता है। फिर जा क्या होता है सर, वो जो है इस तरीके सर और आपका पुमंग ये सब मिल के क्या बन, बन दिया, नया नया जो है नया जीव उत्पन्न होता है, या फिर ये बोल सकता हूँ कि नया क्या हो जाता है फूल में या फिर पौधों में क्या हो जाती है, नया डेवलपमेंट हो जाता है। ये सब पूरा प्रोसेस पढ़े थे भाई हमने। अब अब देखते हैं कुछ क्वेश्चन जो कि क्या है, 6 अंक का है सर। क्या प्लेसेंटा किसे कहते हैं, इसके दो कार्य लिखिए, ये पूछा गया था 2022 में। सर ये प्लेसेंटा क्या है, ये चीज क्या है भाई, तो मैं बता दूं प्लेसेंटा जो है कहीं ना कहीं आपसे किससे रिलेटेड है, आपके खुद के शरीर या फिर आपका बोर्न जब हुआ है, आप जब आप पैदा हुए तब जो है प्लेसेंटा का यूज हुआ, तब जाकर आप सुरक्षित है और तब जाकर आप क्या है भाई, आज आप इस वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, आप अच्छे से जान पा रहे हैं क्या होता है सर प्लेसेंटा। प्लेसेंटा वह अंग है जिसके द्वारा गर्भाशय में स्थित भ्रूण के शरीर में माता के रक्त का पोषण पहुंचता है। मतलब क्या, मतलब जो पोषण मम्मी जो खा रही है, मम्मी जो पी रही है, मम्मी जो फ्रूट्स ले रही है, मम्मी जो डाइट मेंटेन कर रही है, मम्मी जो भी कर रही है, वो बच्चे के क्या पहुंच रहा है भाई, बच्चे के अंदर पहुंच रहा है, बच्चे के पोषण पहुंच रहा है, उसको बोलते हैं प्लेसेंटा। किसके माध्यम से होते हैं सर, जो कि भ्रूण की वृद्धि होती है वो कहलाता है क्या, प्लेसेंटा कहलाता है सर। वो कैसा बोल सकता हूँ सर, प्लेसेंटा जैसे बेबी देखो, बेबी जो है कैसे कवर अप हो रहा है, जिसके सोर्स से, जिस माध्यम से पहुंचता है का खाना पीना जो आपको मिल रहा है, है ना, जो बच्चा जब आपको मिला था जब आप बच्चे थे, या फिर ये बोल सकता हूँ जब अभी भी जितने भी बच्चे हैं जो अभी नवजात होंगे, या फिर ये बोलूं कि जो अभी प्रेग्नेंट होगी लेडी, उनके अंदर में क्या जो बच्चे अभी पल रहे होंगे, जो बच्चे इंजॉय कर रहे हैं पेट में, उसको क्या मिल रहा है भाई, पोषण तत्व तो मिलता है, वो कहलाता है, उसका काम कौन करता है भाई, प्लेसेंटा काम करता है। बात समझ में आए भाई, ये पूछ दिया था 2022 में, इसको और रिपीट पूछ सकता है, अगर नहीं भी पूछा तो भी जानकारी रखिए भाई, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई बच्चों। प्लेसेंटा के द्वारा भोजन, पानी, गैस इत्यादि माँ से बच्चे तक पहुंचते हैं भाई। माँ का रक्त प्लेसेंटा से होते हुए बच्चे के परिसंचरण तंत्र में होकर गुजरता है, इसका काम तमाम कर दिया भाई हमने और पढ़ लिया भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सर, क्या बोलता है भाई, युग्मक क्या है भाई। अब ये पेयरिंग का जो होता है वो उसको पूछ रहा है, कब पूछा था, 2022 में पूछा गया था। क्या कोशिका के केंद्रक के ल-, में लक्षण के कुछ कारक होते हैं जिनके द्वारा एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक माता पिता के लक्षण पहुंचते हैं, इन कोशिकाओं को युग्मक कहा जाता है भाई। बताया था, इसके बारे में चर्चा भी कर रखा हूं भाई, और पूरा डीप चाहिए आप ऐप में आइए, पूरा डिटेल्स आपको मिल जाएगा बच्चों, ठीक है। ये होती है युग्मक डेफिनेशन, लिख देना भाई। अब देखते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, पुष्प के चित्र बनाकर उसमें नर और मादा जनन अंगों को दर्शाइए। अब ये तो पता ही है भाई कैसे इसका बीच में क्या होता है सर, कोई भी आया तितली, तितली आया था कहाँ से सर, वो आया था, वो आया था नर, मतलब नर बोले मतलब पुमंग से होकर आया था कहीं से, है ना। वो कहीं पर क्या करता है तितली जो है मधुमक्खियों का, या फिर ये बोलूं कुछ ऐसा ऐसा कीट होती है जो जो है क्या करती है, प्रजनन वाली काम करती है। कब, फर्मेंटेशन वाली काम करती है सब, जब वो पुमंग से होकर आ जाती है किसी वर्तिकाग्र में बैठकर। मैं बात करूँ तो ये वर्तिकाग्र होती है, है ना। मादा जनन का देखो, मादा और नर का जनन देखें, जो डंडी रहती है ये डंडी कहलाती है, वर्तिका कहलाती है, इस तरीके से बोल सकता हूँ, है ना। अब इसी को क्या बोलते हैं सर, ये तो हुआ वर्तिकाग्र, है ना, वर्तिका जिसको क्या बोलते हैं भाई, स्टाइल बोलते हैं, और जो स्टिग्मा बोलते हैं वर्तिकाग्र, जो डंडी में जो ऊपर में दिखाई देता है वो उसके अंग है जिसको बोलते हैं वर्तिकाग्र। यहाँ तक की बात क्लियर समझ में आई भाई। अब इसका अंडाशय देखो सर, ओरी देखो, ये क्या बोलता है, ये नीचे वाला जो पोर्शन है वो होता है ओरी, और ये जो कंप्लीट जो डायग्राम है वो बताता है सर पुष्प के अनुदैर्ध्य काट, काट है, जिसको अगर मैं बात करूं तो पराग को, जैसे किसी और पौधे की बात करूं या फिर किसी और पुष्प की बात करूं, मतलब फूल की बात करूं, तो उसमें पराग कोश, मतलब देखो ये कौन सा होगा, ये वाला कोश जो है पराग कोश कहलाएगा। पुतंतु जिसे फ्लाइमेंट बोलते हैं वो कौन सा होता है बच्चों, जो डंडी डंडी जो दिखाई देती है वो कहते हैं पुतंतु कहलाता है, या फिर फ्लाइमेंट बोलने में ज्यादा सही लग रहा है। ये बात हो गई किसका भाई, पुंकेसर की बात हो गई, मेन की बात हो गई, ठीक है। ये होता है दल होता है, और देखो ये बाह्य दल क्या होता है जो नीचे में दिखाई देता है, और ये जो अंड है, जो अंड कोशिका जो है नीचे दिखाई दे रहा है बच्चों। तो ये स्ट्रक्चर बता देना है आपको, अच्छे से बता देना है, जबरदस्त तरीके से बता देना है। और अगर जैसे दिक्कत है तो देखो डंडी को वर्तिका, वर्तिका बोलते हैं सर, डंडी के ऊपर में वर्तिकाग्र, परागनाल, है ना। पराग कोश में ही क्या होती है सर, पराग, पराग कण का जो आना होता है उसको भी मैं बताया था आपको, है ना। ये सब प्रोसेस होता है सर। अंडाशय बीजांड, बीजांड बना के छोड़ देता है, कोई तितली आया, तितली आया, कोई मधुमक्खी आया या फिर तितली आया, वो सर पहुंचा कहाँ, वो पहुंचा स्त्री के सर के अंतर्गत पहुंचने वाली जो वर्तिकाग्र है उसमें गया, बीजांड बना के छोड़ देता है। जब वो कहाँ से आया था सर, वो आया था किसी पुमंग से कुछ लेके आया, मतलब रिप्रोडक्शन के या जो फ्रेगमेंटेशन के लिए जरूरी चीजें वो लेके आया, बना दिया इसको नए डेवलपमेंट के लिए, क्या कर दिया, रेडी कर दिया भाई। तब जाके बीजांड रेडी हो जाता है। नर जनन इकाई है सर, अंडाशय, और ये देखो मादा जनन इकाई जो है नीचे दिखाई दे रहा है। तो ये सब प्रोसेस होता है, ये क्लियर हुआ बच्चों। डेफिनेशन और देखेंगे तो और समझ में आएगा भाई, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई, आगे बढ़े बच्चों, यहाँ तक क्लियर हुआ, आगे बढ़े। अब हम देखते हैं सर क्या लैंगिक व अलैंगिक प्रजनन में कम से कम पांच अंतर लिखिए, है ना। अब देखो सर, लैंगिक सेक्सुअल और जो अलैंगिक प्रजनन है, है ना, उसके में अंतर जो 2018 पूछा गया था सर, तो अंतर के बारे में देख लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं सर। कितने नंबर का पूछा गया था, ये जो आता क्वेश्चन सर बड़े नंबर के क्वेश्चन है, दीर्घ अंक है, है ना, दीर्घ अंकी प्रश्न के बारे में चर्चा कर रहे हैं भाई, तो उसमें देख लेते हैं हम, चलो देखते हैं। युग्मकों का निर्माण, निषेचन, गति, कोशिका विभाजन और विकास के अंतर्गत में बात करूं तो इसमें पता चलता है सर इसमें क्या क्या अंतर है। मैं देखता हूं इस प्रकार के प्रजनन में दो जीव भाग लेते हैं। किस प्रकार के प्रजनन में भाई? लैंगिक में, है ना। लैंगिक में मतलब मनुष्य का जैसे बात करूं, दो जीव कैसे, मेल फीमेल दोनों जो है भाग ले रहे हैं। इसमें इस प्रकार के प्रजनन में केवल एक ही जीव भाग लेते हैं अलैंगिक में। इसमें नर तथा मादा युग्मकों का निर्माण होता है, ये तो क्लियर है भाई। इसमें युग्मकों का निर्माण नहीं होता क्योंकि अलैंगिक है भाई, है ना। इसमें निषेचन की क्रिया होती है, है ना। निषेचन की क्रिया होगी तब जाकर क्या होता है, बेबी उत्पन्न होता है भाई। बात समझ में आई। अब इसमें निषेचन की क्रिया होती ही नहीं है, मतलब एक एक आंसर याद रखो, एक सेक्शन याद करो, दूसरा आंसर आप अच्छे से इजी तरीके से लिख सकते हो भाई। क्लियर हुआ, यहां तक बात समझ में आई। अब देखो इसमें जनक से संतति का निर्माण धीमी गति से होता है। क्यों भाई, ये जानो या फिर ये मानो, आप आए, आपके बाद आप जब बाप बनेंगे या फिर ये बोलूं कि आप जब दादाजी बनेंगे तो आपके संतान, आपके पुत्र, आप उसके पुत्र आने में कितना टाइम लगता है, बाल पक जाता है हमारा, पचास साल बाद हमारे नाती आते हैं बोलते हैं, है ना। मतलब बात समझ रहे हो, इतना स्लो मो होता है, मतलब स्लो मोशन में चलता है ये सब प्रक्रिया, ये सब प्रजनन की जो प्रोसेस है, किसमें, लैंगिक में कितना टाइम टेकन है। क्यों? क्योंकि नौ मंथ सात मंथ के बाद ही बेबी पैदा होता है। समझ में आई बात। अब ये होता है सर, एक एक बच्चा पैदा करने में नौ से दस महीना लग रहा है किसी प्रजाति को या फिर किसी जीव जंतु को, फिर उसके पीढ़ी आने के लिए कितना टाइम लगेगा भाई? सिंपल क्वेश्चन है ये, तो बहुत टाइम लगता है इसमें, लेकिन इसमें नहीं होता सर अलैंगिक में। इस प्रजनन में जनकों से संतानी का निर्माण बहुत ही तेजी से होता है, ये प्रोसेस बहुत फास्ट होता है, मेट्रो से भी फास्ट समझ लो, ठीक है। अब गति देखो धीमी गति से होता है, ये तो समझ में आया सर, तेज गति से होता है। इसमें युग्मकों के निर्माण के समय अर्धसूत्री विभाजन होता है और इसमें क्या होता है, समसूत्री विभाजन होता है। अंतर इसको याद रखो, ये क्लियर हो ही जाएगा, है ना। इसमें विकास की संभावना अधिक होती है, किसमें, नर और मादा का जब संगम होगा तो जो बच, बन बन रहा है बच्चा, उसका विकास डेवलपमेंट में संभावना कितना सही है और कितना अच्छा है भाई, क्योंकि संभावना अधिक होती है, लेकिन इसमें नहीं होती। ये पांच नंबर आपके मुट्ठी में भाई, ठीक है। बात समझ में आई। चलो चलते हैं next question sir. Next question क्या बोलता है भाई, माहवारी क्या है, इसका मादा मनुष्य के शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है, 2020 में पूछा गया था भाई। देखो पेन गिर गया। अब देखो भाई ये टॉपिक जो है कहा जा सके तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मादा के शरीर मतलब फीमेल के लिए बहुत ज्यादा जरूरी चीज है भाई। क्या, पीरियड्स का आना, माहवारी का आना। अब ये क्या होता है सर, अब मैं बता दूं बच्चों, आपको तो पता ही होगा, आप लोग परिचित भी होंगे इस शब्द से। क्या भाई? पीरियड। पीरियड मतलब क्या? क्या भाई? कालखंड बोलते हैं जिसे, है ना, पीरियड। अब ये सर ये होती क्या है, तो ये बता दूं, जब हम किशोरावस्था में रहते हैं, या फिर ये बोलूं कि जब हम छोटे बच्चे थे, उससे जब हमारा ग्रोथ होता है, जब हम बड़े बनते जाते हैं, या फिर ये बोल सकता हूँ साफ साफ शब्दों में बोलूँ कि जब हमारा उम्र जो 10 साल से ऊपर होती है या फिर 14 साल के आसपास में पहुंचता हूँ, तो पुरुषों में क्या होता है, पुरुषों का दाढ़ी मूंछ आना, शरीर में बाल आ जाना, है ना, और आवाज में भारीपन आ जाना, हार्मोनल चेंजेस हो जाना। वैसी ही बात होती है फीमेल में भी। फीमेल में भी होती है सर, आवाज़ स्वीट हो जाना, आवाज़ मधुरता आ जानी, मतलब मधुरता हो जाना, और उनके पेट से मतलब या फिर ये बोलूं उनके जो क्या होता है भाई, उनके जो शरीर से, है ना, एक क्या होता है अंडाणु से, ये बोलूं कि ब्लड का निगमन होती है, ब्लड का ब्लड निकलता है, या फिर ये बोलूं रक्त का बहना ही कहलाता है क्या, माहवारी। ये होता है कब भाई, एक उम्र के बाद, किशोरावस्था में जैसे महिला पहुंचती है, जब बच्चे पहुंचते हैं, या फिर ये बोलूं कि लड़कियां पहुंचती हैं, तब ये कालखंड चालू होता है, पीरियड चालू होता है, जो कि कब तक चलता रहता है सर, 45 से 50 साल की उम्र तक चलता है। ये प्रोसेस कब खत्म होता है, ये प्रोसेस एक उज क्या बोलूं, एक उम्र के बाद खत्म हो जाता है। लेकिन सर ये जो बीच बीच में कब रुकता है, जब गर्भधारण हो जाती है। जब महिलाएं गर्भधारण करती है तो ये प्रोसेस रुक जाती है, या फिर साफ साफ शब्द में बोलूं कि जब महिलाएं प्रेग्नेंट होती है तो माहवारी रुक जाती है, या फिर ये बोल सकता हूं कि माहवारी के समय क्या होता है भाई, माहवारी जब होती है तो जनरली ये बोलते हैं कि प्रेग्नेंट नहीं है, इसका आंसर माहवारी का प्रोसेस चल रहा है, तो ये बोलते हैं भाई माहवारी शब्द। ये माहवारी के बारे में है कुछ बेसिक जानकारी थी। ठीक है बच्चों, यहाँ तक क्लियर समझ में आया है ना। अब अब मैं बोलूँ तो इसके बारे में डेफिनेशन देख लेते हैं सर। मादाओं में गर्भ, देखो अब ये होती क्यों सर, ये हो, होना क्यों लाजमी है या फिर जरूरी है, इसके बारे में चर्चा करते हैं भाई। चलो देखते हैं। मादाओं में मतलब फीमेल में गर्भाशय का अंतः स्तर अंडे को ग्रहण करने के लिए गिर जाता है और उसके शरीर में उसके स्थान पर नया अंतः स्तर बन जाता है, मतलब लेयर बनता रहता है सर गर्भधारण के लिए, वो क्या रहता है, तत्पर रहता है। अगर गर्भधारण नहीं हो रहा है तो अंडाणु क्या होता है बच्चों, अंडे का ग्रहण करने के लिए गिर जाता है और उसके स्थान पर अंतः स्तर बन जाता है। इस प्रक्रम में रुधिर है ना, ब्लड का 3 से 4 दिन तक जननांगों से निकलता है, मतलब भाई जो जनन का अंग है वहां से क्या निकलता है, पेट के माध्यम से भाई ब्लड जो है निकलता है, रुधिर निकलता है 3 से 4 दिनों तक कंटिन्यू। यह प्रक्रिया माहवारी कहलाती है, जिसमें बहुत दर्द से गुजरना पड़ता है महिलाओं को, फीमेल को बच्चों। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आई। पीरियड्स किसे बोलते हैं ये समझ में आया बच्चों, क्लियर हुआ। बहुत जरूरी चीज है, क्यों? क्योंकि ये होने के कारण ही फीमेल जो है आने वाले दिन में माता बनती है, माँ बनती है और एक बच्चे को जन्म देती है बच्चों। ठीक है, बात समझ में आई। अब मैं देखूं तो ये देखो डायग्राम देख रहा हूँ, दर्द से कैसे हमारी जो गुड़िया देखो दिखाई दे रही है, वो तो आपको बता रहा है कि पीरियड्स के टाइम में दर्द बहुत होता है। अब देखते हैं भाई क्या होता है सर इसके बारे में। माहवारी का मादा मनुष्य के शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है। लड़की के शरीर के मादा जनन अंग में किशोरावस्था आमतौर पर 10 से 14 वर्ष में होने वाले बदलाव माहवारी की प्रक्रिया से शुरू होती है। यह प्रक्रिया एक चक्र के रूप में चलती है और इस चक्र में लड़की का शरीर गर्भाधान की तैयारी, गर्भाधान की तैयारी करता है बच्चों, ठीक है। गर्भाधान की तैयारी, गर्भाधान मतलब क्या, प्रेग्नेंट होने के लिए जरूरी क्या होती है भाई, माहवारी आना, मतलब पीरियड आना। अब ये होती है सर, ठीक है, उस बीच में क्या होता है, क्या इफेक्ट पड़ता है, तो बच्चों ये चीज याद रखो कि आपके शरीर जैसे नॉर्मल चोट आता है तो ब्लड निकलता है तो दर्द होती है, ठीक है सर, लेकिन इस अवस्था में तीन से चार दिन तक कंटिन्यू फीमेल लोग को, आई मीन फीमेल मादाओं को क्या होना पड़ता है, इस दर्द से गुजरना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उनके शरीर से रुधिर का बहना कंटिन्यू तीन से चार दिन तक चलता है, तो वो भी हर महीना, मतलब हर मंथ वो बीस से पच्चीस दिन का साइकिल रहता है, मे बी पच्चीस दिन का साइकिल जो है, मतलब पच्चीस से तीस दिन के बोल सकूँ, एक महीने का जो गैप है उसमें ये चीज होना है, तीन से चार दिन तो दर्द होना लाजमी है। दर्द होता है, चक्कर आता है, कमजोरी फील होता है, तो ये सब का इफेक्ट पड़ता है मादाओं के शरीर में बच्चों। तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो बिल्कुल आप साफ साफ और अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन करिएगा, ठीक है। क्लियर समझ में आया? चले आगे बढ़े। ये सबसे परिचित होंगे ही आप, परिचित है तो बस उसको साइंटिफिक तरीके से कैसे लिखना है एग्जाम में, इसके बाद जानकारी मैंने आपको दे रखा है और अच्छे से दीजिएगा इसका एक्सप्लेनेशन, ठीक है बच्चों। अब देखते हैं सर ये क्वेश्चन देखो, प्रजनन क्या है, यह किसी प्रजाति की समष्टि, समष्टि में स्थायित्व में किस प्रकार से सहायक है। प्रजनन ऐसी जैविक प्रक्रिया है जिसमें प्रत्येक जीव अपने वंशज की तैयारी मतलब बनाए रखता है। मैं बात बार हर बार बोला हूँ, यही बारे में बताया हूँ, क्यों? क्योंकि अपना जनसंख्या बढ़ाने के लिए, अपने समान जीव क्या करना है, जीव लाने के लिए, अपने समान समाज पैदा करने के लिए प्रजनन आवश्यकता होती है। अब ये अलग चीज है कि आज मनुष्यों की डेंसिटी इतनी बढ़ गई है, पॉपुलेशन इतना बढ़ गई है कि बेरोजगारी से लेकर बहुत सारा बीमारी भी हो रहा है, है ना, ये अलग चीज है, ये अलग मुद्दा है। तो ये प्रजनन आवश्यकता है सर, ठीक है सर। प्रजनन क्रिया अलैंगिक तथा लैंगिक दो प्रकार से होती है, है ना, जिसका अंतर हमने पढ़ा था। लैंगिक में दो लैंगिक, दो, एक नर और मादा का शरीर था, और उसमें क्या होता सर, अलैंगिक में ही ऑटोमेटिक हो जाता, मतलब हुआ था, एक ही बॉडी की जरूरत पड़ती थी, है ना। अलैंगिक प्रजनन में एक ही जीव भाग लेते हैं, जैसे कि अभी डिस्कस किया, तथा विखंडन, मुकुलन, बीजाणु निर्माण व पुनरुद्भवन आदि पद्धति से प्रजनन करता है, जिसके बारे में एक एक नंबर, दो दो नंबर क्वेश्चन में डिस्कस कर लिया हूं बच्चों। क्लियर होगा, होप आप ये वीडियो देखकर आए होंगे, जब मैं पिछले पिछले वीडियो में इस सब चीज के बारे में बताया था भाई, वो देख के आए होंगे। अगर नहीं भी देखोगे तो ये चीज समझ में आ ही गया होगा। जब अलैंगिक प्रोसेस होता है तभी क्या होता है बच्चों, ये क्या मुकुलन, विखंडन, बीजाणु निर्माण और पुनरुद्भवन का प्रोसेस होता है, ठीक है। अपने ही समान लक्षणों वाला जीव उत्पन्न करता है जो कि अपनी प्रजाति की समुदाय वंशज को बनाए रखता है, ठीक है बच्चों। क्लियर हुआ, ये समझ में आया। अब अब क्या बोलता है सर, कैसे ये होता है, ये तो बताया हूं मैं, जब से ये चैप्टर स्टार्ट हुआ है मैं आपको यही फोटो बताते आया हूं भाई। इसके लिए दो चीज की आवश्यकता होती है, नर और मादा का। कब? जब लैंगिक प्रजनन की बात करूं, लेकिन अलैंगिक की बात करता हूं तो उसमें स्वतः ही एक ही जीव की जरूरत, एक ही क्या बोल सकता हूं, एक ही प्रजाति की जरूरत पड़ती है, एक ही चीज की जरूरत पड़ती है। क्या बोलते हैं जिसे अलैंगिक प्रजनन में एक ही जीव भाग लेता है। ठीक है, क्लियर हुआ बच्चों, ये समझ में आया। इसी प्रकार बहुकोशिकीय जीवों में प्रजनन पद्धति में नर तथा मादा की दो जीवों की आवश्यकता होती है, जिसके बारे में आपको बताना है। अब अब अगर चाहे आप तो आप क्या कर सकते हो सर, नर और मादा का आप क्या कर सकते हो, प्रजनन प्रजनन के लिए आवश्यक जननांग का तस्वीर बना सकते हो, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। मैं इसके बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि आप इससे परिचित हैं, तो मैं उसका फोटो भी आपको लिए नहीं रखा हूं क्योंकि आपको पूरा डीप पता ही है इसके बारे में। ठीक है, तो और ज़्यादा जानकारी नहीं देते इस पर और थोड़ा चर्चा कर लेते हैं क्या कि इसमें नर तथा मादा युग्मक मिलकर युग्मनज बनाता है। क्वेश्चन आता है युग्मनज क्या होता है करके, है ना बच्चों। ठीक है, अब युग्मनज बनाता है और युग्मनज से भ्रूण बनता है और भ्रूण से अपने ही समान लक्षणों वाला जीव पैदा होता है, मतलब बच्चा बनता है। बच्चा पहले बनने से पहले क्या होता है सर, भ्रूण कहलाता है वो। ठीक है, और अपनी प्रजाति के समुदाय वंश को आगे बढ़ाता है तथा स्थायित्व प्रदान करता है। इस प्रकार के स्पष्ट है कि प्रजनन क्रिया में किसी प्रजाति की समष्टि को, समुदाय को स्थायित्व प्रदान करने में ये बहुत ज्यादा सहायक है। क्लियर हुआ बच्चों? और एक्सप्लेनेशन चाहिए इस पे, और चाहिए क्या? पूरा समझ गए होंगे, हर एक चीज फैमिलियर चीजें हैं, आप जानते भी होंगे इसके बारे में, आप अपने दोस्तों से भी डिस्कस कर लिए होंगे और जानते भी हैं, और मम्मी पापा भी बताते रहते हैं आपको, है ना, और अपने दोस्तों से सर्कल में आपको भी पता है प्रजनन क्या होती है, इसके बारे में और ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत ही नहीं है बच्चों। ठीक है, क्लियर। अपने समान जीव उत्पन्न करना ये नेचुरल प्रोसेस है जो कि चलते आ रही है। ठीक है, क्लियर। अब चलते हैं भाई क्या, अब चलते हैं जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है क्या भाई, मादा मादा शरीर में शिशु का दिखाई दे रहा है आपको, मुझे तो दिखाई दे रहा है, आपको दिखाई दे रहा है क्या? नहीं, हमें भाई ये प्रेग्नेंट लेडी दिखाई दे रही है जो कि गर्भावस्था में है। तो सर ये गर्भावस्था में ये क्या बता रहा है? अब इस अवस्था में आए, आए हुए है ना, निषेचन के पश्चात आने के बाद उनको क्या क्या सुविधा, मतलब उनको क्या क्या असुविधा होती है, या फिर ये बोल सकता हूँ उनको जब ये प्रेग्नेंट होने के बाद क्या क्या चीज में उनको सेफ्टी रखना चाहिए, उस पर चलते हैं भाई। गर्भवती महिलाओं को स्वास्थ्य के लिए किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो भाई मैं बताने की ज़्यादा जरूरत ही नहीं है। सबसे पहले बात यह है कि ज़्यादा वर्कलोड नहीं करना चाहिए सर, ठीक है, और वह चीज़ काम करे, वह काम करे जिसमें उसको ज़्यादा एफर्ट लगाने की जरूरत ना पड़े, ये उसका सावधानी है। 2022 में पूछा गया तो 19 में पूछा गया तो हो सकता है आ गए, आ जाए, है ना, लेकिन कॉमन सेंस भी है, आपको पता ही होना चाहिए। कोई भी बच्चा बता सकता है कि उनको हैवी वर्क नहीं करना चाहिए, एक्सरसाइज प्रॉपर करना चाहिए सर, उनको सनलाइट में रहना चाहिए सर, है ना, योगा प्रॉपर करना चाहिए, व्यायाम करेंगे तब जाके आने वाले भविष्य में बच्चा जो है वो भी हष्ट पुष्ट रहे, अच्छा रहे, है ना भाई। योगा करना चाहिए, वॉक करना चाहिए सर, और, और क्या भाई, वॉक करेंगे साथ ही साथ क्या पता चलता है भाई कि उनको क्या करना चाहिए, और और क्या करना चाहिए बच्चों, कहाँ गया जी, हाँ यो हाँ, और मादक पदार्थों से दूर रहना चाहिए जो कि इससे स्वास्थ्य में बुरा असर पड़ता है। और गर्भावस्था में क्या बोलते हैं, मिचलाने और वमन स्वास्थ्य में बुरा असर पड़ सकता है, इसे नियमितीकरण में परेशानी को दूर किया जा सकता है बच्चों, क्लियर। और क्या बोलते हैं सर, सूर्य प्रकाश लेना चाहिए, ठीक है। व्यायाम द्वारा गर्भावस्था में दूर किया, मतलब जो क्या प्रॉब्लम है उसको दूर किया जा सकता है। गर्भवती स्त्री को भोजन की ओर ध्यान अति आवश्यक है, मतलब अच्छा डाइट रखना चाहिए, खाना पीना मस्त खाइए, फल फ्रूट्स अच्छे से खाइए, अचार वगैरह हर चीज अच्छे से खाइए और दबा के खाइए, मस्त से खाइए, लेकिन स्वस्थ रहिए, ये सब सजेशन दिया जाता है भाई, ठीक है। गर्भवती स्त्री को सामान्य से अधिक नींद और विश्राम की आवश्यकता होती है, रेस्ट भी अच्छे से प्रॉपर लेना जरूरी है, ठीक है। अब देखो जो क्वेश्चन आता है, पुष्प में परागण है ना, मतलब निषेचन की जो प्रक्रिया है वो भ्रूण निर्माण अंकुरन को जनन की क्रियाविधि को सचित्र समझाना है भाई। पुष्प में निषेचन से लेकर अंकुरन तक का जनन की क्रियाविधि निम्न है। अब देखते हैं वो क्या क्या होते हैं बच्चों, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई। चलो देखते हैं भाई क्या होता है। तो हमें क्या पता चलता है सर, पुष्प में निषेचन जो है अंकुरन तक जनन की क्रियाविधि निम्न है। कैसे, देखो भाई, परागण की पहला प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है भाई, पराग कणों का पुंकेसर के स्त्री केसर के वर्तिकाग्र तक पहुंचना परागण कहलाता है। जैसा कि मैंने डिस्कस कर रखा है भाई, कैसे पुंकेसर, पुंकेसर मतलब क्या, जो मेल वाला पार्ट है वो फीमेल वाले पार्ट से कैसे वर्तिकाग्र की सहायता से तक पहुंचना ही परागण कहलाता है। परागण क्रिया जो है हवा, पानी या फिर कीटों द्वारा, मतलब तितली आ गई काम में, है ना, तितली जो बोल रहा था बार बार उसके द्वारा ये प्रोसेस होता है, या फिर हवा पानी के जो क्या है भाई, हवा पानी के फ्लो से वो क्रिया होती है, वो क्रिया कंप्लीट होती है, ठीक है बच्चों, क्लियर समझ में आया परागण की क्रिया। फिर निषेचन कब होता है सर, ये निषेचन के प्रोसेस देखते हैं। नर तथा मादा युग्मक का मिलना निषेचन कहलाता है, ये तो पता ही है, मैं हजार बार डिस्कस कर लिया निषेचन की प्रोसेस कैसे होती है, क्या होती है, है ना। परागण के बाद देखो, परागण के बाद परागण से एक पराग नली निकलती है और पराग नली में दो नर युग्मक होते हैं, इनमें से एक जो है क्या होता है भाई, नर युग्मक पराग नली में से होता हुआ बीजांड तक पहुंचता है। कब, जब ये जो बीजांड की ओर जाएगा, मतलब नीचे की ओर जाएगा, जब दो युग्मक रहते हैं तब की बात है भाई। और, और अंड के साथ मिलकर संलयित होकर युग्मनज बनाता है, मतलब क्या, युग्मन कर लेता है भाई। और युग्मन कर लिया मतलब क्या, नर जो है बिल्कुल मादा के साथ युग्मन करेगा ही। और जब ये हो रहा है सर, तब जब क्या बनता है भाई, निषेचन कहलाता है। यहाँ तक की बात समझ में आई बच्चों, क्लियर हुआ? फोटो, फोटो तुम समझ में आया? फोटो से मैं पता चला सर क्या कि निषेचन की प्रक्रिया जो है, निषेचन की प्रक्रिया जो है, की प्रक्रिया जो है कहाँ हो गई भाई, वो हुआ कैसे, वर्तिकाग्र की बात कर रहा था सर मैं, वहां जो है मैं बात किया स्त्री केसर है ना, और पुंकेसर से हवा और कीट की सहायता से भाई क्या हो जाता है सर, वर्तिकाग्र पराग कोश तक पहुंच जाती है और ये निषेचन की क्रिया हो जाती है। समझ में आया? फिर अब क्या होता है सर, ये तो हुआ था ठीक है सर, लेकिन अब क्या होता है इधर, अब ये जो है परागकण में वर्तिकाग्र है ना, और क्या है पराग कोश जो है, ये सब तो बता ही दिया, ठीक है। अब देखो क्या बोलता है कि बीज का बीज कैसे बनता है, प्रोड्यूस कैसे होता है बीजांड का। अब देखते हैं, निषेचन के बाद फूल की पंखुड़ी, पुंकेसर, वर्तिका तथा वर्तिकाग्र गिर जाते हैं और बाह्य दल सूख जाता है बच्चों, ठीक है, और अंडाशय लगा रहता है, अंडाशय लगा ही रहेगा, बाह्य दल सूख जाएगा, अंडाशय शीघ्रता से वृद्धि करता है और इनमें स्थित कोशिकाएं विभाजित होकर वृद्धि करती है। यहाँ तक समझ में आया। और बीज का बनना और आरंभ हो जाता है। बीज में एक भ्रूण होता है, भ्रूण में एक छोटा मूलांकुर, एक छोटा प्ररोह तथा बीजपत्र होते हैं। अंडाशय की भित्ति बन जाती है और परिपक्व अंडाशय को फल कहते हैं। ये पूरा प्रोसेस होने के बाद आपको क्या मिलता है भाई, एक पुष्प की पूरा प्रजाति जो है डेवलपमेंट होते हुए दिखाई देता है। बात समझ में आई बच्चों, ये क्लियर हुआ? इस प्रकार ये छोटा और अच्छा से इसके बारे में समझाया गया है, ठीक है। क्लियर आया? आया समझ में? बीज का बनना आपको कितना लिखना है ये चीज क्लियर रखिए, डायग्राम भी बनाना है, फोटो बनाना है, छाप देना है और साथ में ये थ्योरी भी आपको याद रखना है भाई। कैसे परागकण की आवश्यकता होती है, निषेचन कब होती है और बीज, बीज का जो बनना है, ये तीनों टॉपिक में आपको एक्सप्लेनेशन देना है, ठीक है बच्चों। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विखंडन क्या है। अमीबा में द्विखंडन की क्रियाविधि को समझाइए, जो कि इंपॉर्टेंट है, आया तो नहीं है ज्यादा लेकिन आ भी सकता है भाई, चांसेस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विखंडन अलैंगिक प्रजनन है। अलैंगिक मतलब भाई समझ जाओ कि इसमें एक ही जीव पार्टिसिपेट करेंगे, ये एक विधि होती है, इसमें एक जीव या फिर दो से दो से अधिक भाव के विभक्त हो, हो, हो जाती है। अमीबा में द्विखंडन जो है, इसमें एक जीव जो है बीच में से विभक्त होकर दो भागों में बढ़ जाती है और पहले केंद्रक और उसके बाद कोशिका द्रव्य में विभाजित हो जाता है। ये समझ में आया भाई, ये हुआ विखंडन का प्रोसेस। अमीबा में द्विखंडन के बारे में थ्योरी जो है आपको दो तीन लाइन अच्छे से लिख देना है भाई। ये हुआ इस चैप्टर का एंडिंग भाई। और हमने क्या क्या बात किया वो तो आपको क्लियर समझ में आया भाई। कैसे सर निषेचन जरूरी है किसके लिए भाई, नर और मादा के लिए, तब जाके नया जीव उत्पन्न होता है सर। वर्तिकाग्र, वर्तिका, स्त्री केसर, पुंकेसर, और ये क्या भाई आपके अंडाशय, बीजान, बीजाणु, ये सब का प्रोसेस कहाँ जरूरत है सर, पौधों या फिर पौधों बोले तो आ, क्या बोल सकते हूँ मैं, पुष्पों में ये जरूरी हो जाती है। तो ये सब होने के कारण जीव उत्पन्न होता है सर, तब जाके क्या होता है, प्रजनन होता है और उनके वृद्धि के लिए भी आवश्यकता होती है। आपके बुक में पूरा प्रोसेस दिया हुआ है बच्चों, पूरा डायग्राम दिया हुआ है, आप अच्छे से कर लीजिए, रीड कर लीजिए। और क्वेश्चन आता है तो आप अच्छे से डायग्राम भी बनाइए। मैं डायग्राम रेफरेंस के तौर पर भी नहीं रखा हूँ, आपको समझ में भी आ गया होगा, क्योंकि जरूरी चीज जो था मैं बता दिया, एसेंशियल थिंग्स जितना था मैं बता दिया, प्योर की बता दिया, प्योर की करा ही दिया आपको। और उसमें शिशु का भ्रूण बनना, भ्रूण से कैसे बीस हफ्ता सॉरी मतलब कैसे सीक्वेंस बढ़ता है, चार हफ्ते में कितना डेवलप होता है, ये सब भी दिया हुआ है, इसके बारे में बिल्कुल आप पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं बच्चों। तो आज हम इस सेशन का आज खत्म करते हैं भाई, हम biology का एंडिंग आज और अभी कर ही देते हैं। इस प्रकार हमने पूरा बारह चैप्टर का डिस्कशन कर लिया, पूरा पीवाईक्यू का क्वेश्चन कर ही लिए और उम्मीद है बच्चों आपको अच्छे समझ में आएगा। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो को अपने दोस्तों तक बताना है या फिर जहां तक पहुंचाना है, आप बिल्कुल अपने दोस्तों से शेयर करिए। और अगर आपको पूरा नॉलेज लेना है, पूरा अच्छे से आपको हमारे पढ़ाए हुए चीज़ों को पूरा डीप में पढ़ना है, तो आप या फिर आपके भाई बहन या फिर जो भविष्य में दसवीं Class में आने वाले हैं उन लोग को बताइए, बारहवीं Class में आने वाले हैं उसको बताइए। अगर आप आज देख रहे हैं, कल के दिन में आपके भाइयों को पहले से पढ़ाई करना है तो उनके लिए आप हमारे ऐप का सजेशन दे सकते हैं भाई। बिल्कुल अच्छे तरीके से और ज़बरदस्त तरीके से हम पढ़ाए हैं, उसमें आपको ऐप में पूरा रिकॉर्डेड वीडियो मिल जाएगा बच्चों। तो आज के लिए इतना करते हैं भाई, बिल्कुल आप अपना रिवीजन कीजिए, हंड्रेड एंड टेन परसेंट मेहनत करिए, बिल्कुल सफलता आपकी कदम चूमने को तैयार है। तो बस इतना करके हम, हम क्या करते हैं भाई, आज का सेशन को क्लोज करते हैं। धन्यवाद।